हाय फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आईपी सॉल्यूशन में। देखिए, कोरोना वायरस से संबंधित जो stage one, stage two, stage three, stage four हैं, चार स्टेज हैं, तो इन सभी स्टेज के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। बहुत सारे लोगों को ये पता भी नहीं है कि स्टेज वन में क्या होता है, स्टेज टू में क्या होता है, स्टेज थ्री में और स्टेज फोर में क्या है। बहुत सारे मैसेजेस जो है वो फालतू के लोग वायरल कर रहे हैं व्हाट्सएप, फेसबुक, सोशल मीडिया पे कि भारत जो है वो स्टेज फोर में चला जाएगा, स्टेज थ्री में चला जाएगा। तो सबसे पहले हम लोगों को ये समझना होगा कि ये स्टेज फोर तक है क्या। तो इस वीडियो में हम लोग सभी स्टेज को समझने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। और कोरोना वायरस से संबंधित मैं आपको बता दूं कि डेली में दो वीडियो लेकर आने वाला हूं, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज होगा उसका। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो भी फालतू मैसेजेस आपके पास आते हैं उस पर कम से कम थोड़ा सा विचार कीजिए, इसके बाद किसी को फॉरवर्ड कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। मेरा नाम है अभिमन्यु सिंह। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे स्टेज वन के बारे में। स्टेज वन क्या है समझिएगा, आसान भाषाओं में बिल्कुल समझाने की कोशिश करूंगा आपको। स्टेज वन देखिए, स्टेज वन में क्या होता है, विदेश से आए लोगों में संक्रमण, विदेश से आए लोगों से संक्रमण, ये कोरोना वायरस कोविड नाइन्टीन का स्टेज वन होता है। मैं एक एग्जांपल देकर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लिया कि एक ये व्यक्ति है जिसका नाम है ए, ठीक है, ये ए नाम का एक व्यक्ति है और ये जो है अभी-अभी लंदन से भारत वापस आया है। जब भारत वापस आया तो ये एयरपोर्ट पे इसका चेकिंग किया गया। चेकिंग के दौरान इसे कोई भी बीमारी नहीं थी, ना तो इसे बुखार था, ना खांसी थी और कोई भी बीमारी इसे नहीं थी, बिल्कुल स्वस्थ था। इसको एयरपोर्ट वालों ने एक फॉर्म इससे फिलअप करवाया और बोला कि तुम घर जाओ और घर जाने के बाद चौदह दिनों तक तुम घर से नहीं निकलोगे, साथ ही साथ किसी के साथ संपर्क में नहीं आओगे। ये जो व्यक्ति था इसने बखूबी इसका पालन किया, घर गया, किसी से संपर्क में भी नहीं आया, यहाँ तक कि अपने परिवार से भी अलग रहा। लेकिन जैसे ही एक सप्ताह पूरा हुआ, आठ दिन पूरा हुआ, इसको बुखार, खांसी ये सब आने शुरू हो गए। इसको जब ये एयरपोर्ट पे था तो इसको एक टोल फ्री नंबर दिया गया था कि अगर तुम्हें तबीयत खराब या खांसी बुखार जैसा कुछ भी फील हो तो तुम मुझे इस नंबर पे संपर्क करना, तुम इस नंबर पे संपर्क करोगे। तो ये व्यक्ति तुरंत जो है वो उस नंबर पे संपर्क करता है, लोग इसके घर पे आते हैं और इसके बाद इसके चेकअप के लिए इसको लेकर जाते हैं। इसका चेकअप होता है, जांच किया जाता है और ये कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है। अब जो है इसका ट्रीटमेंट चलता है, ट्रीटमेंट चलता है। इसका अभी फर्स्ट स्टेज था, शुरुआत ही हो रहा था और इसकी उम्र भी कम थी। इलाज के दौरान इसका जो covid 19 था वो ठीक हो जाता है। तो इसको हम लोग बोलेंगे स्टेज वन। ये सभी व्यक्तियों से अलग रहा, इसने किसी को संक्रमित नहीं किया, इससे सिर्फ हुआ था और इसी के साथ सीमित रहा, ठीक है। यह पहली स्टेज है जहां सिर्फ विदेश से आए आदमी में कोरोना है, बाकी किसी में नहीं हुआ, इसके कारण किसी और में कोरोना नहीं फैला, तो इसको हम लोग स्टेज वन बोलेंगे, ठीक है। अब चलते हैं स्टेज टू की ओर कि स्टेज टू किसको बोलेंगे और भारत की स्थिति क्या है। आप चार स्टेज को देख लेंगे तो आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा कि भारत अभी किस स्टेज में है। देखिए, आप देखेंगे स्टेज टू, स्टेज टू क्या है और स्टेज टू में किनको रखा जाता है, स्टेज टू हम लोग कोरोना वायरस में किसको बोलेंगे। तो इसमें भी मैं एग्जाम्पल देकर आपको समझाने की कोशिश करूंगा, बिल्कुल आसान भाषाओं में समझाने की कोशिश करूंगा। तो देखिए, ये एक व्यक्ति है ए और एक व्यक्ति है बी। ए और बी दो व्यक्ति हैं। बी जो है, बी मुंबई में रह रहा है, इसको अचानक जो है खांसी बुखार आ गया, अचानक खांसी बुखार आ गया। डॉक्टर इसका चेकअप करते हैं, जांच करते हैं और पूरा इसका जो कुछ दिन पहले का इतिहास था उसकी जानकारी जो है वो खंगालते हैं। इससे पता ये चलता है कि बी जो व्यक्ति है कभी विदेश नहीं गया और नहीं किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आया जो हाल ही में विदेश से होकर आया है। लेकिन कुछ दिन पहले जो है एक दुकान पे ये गया था, मान लिया कि एक दुकान पे गया था, दूध के दुकान पे गया था, दूध खरीदने गया था। अब दूध का जो मालिक है, दुकान का जो मालिक है, वो हाल ही में अभी विदेश से घूमकर आया है। ए वो व्यक्ति है दूध वाला, ठीक है, दूध वाला ये व्यक्ति है और ये हाल ही में विदेश से लंदन से आया है और ये दूध खरीदने गया था इसके दुकान पर और इसके संपर्क में आया और इसके पहचान का था, हाथ मिलाया इससे, ठीक है। अब ये जो व्यक्ति है ए दूध वाला, ये कोरोना वायरस से संक्रमित था, इसके कारण इस बी को भी कोरोना वायरस से संक्रमित होना पड़ा, ये भी संक्रमित हो गया। अब ये जो ए था, ये अपने घर में, परिवार में जितने लोगों के साथ रह रहा था, जितने लोगों के साथ ये संपर्क में आया और ये पॉजिटिव था, सभी को इसने पॉजिटिव कर दिया कोरोना वायरस से, ठीक है। तो इसमें हम लोगों को ये पता चल जाता है कि ये व्यक्ति जो है विदेश तो नहीं गया, लेकिन किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आने से ये भी पॉजिटिव हो गया है, ठीक है। तो इसको हम लोग स्टेज टू में रखते हैं, ठीक है।
स्टेज थ्री में हम लोग किसको रखेंगे? अभी तो हमने देखा कि स्टेज वन में भी एक ही व्यक्ति को हुआ, जो आया पता चल गया कि हाँ इसको है। स्टेज टू में हमने देखा कि एक सेठ है, वो विदेश से आया था, इसके संपर्क में आने से बी को जो है वो पॉजिटिव हुआ। अब स्टेज थ्री में क्या होगा? स्टेज थ्री में मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं बिल्कुल आसान भाषाओं में। एक ये व्यक्ति है जिसका नाम है अंकित, ठीक है, ये अंकित है, इसको खांसी बुखार सारा कुछ हो गया है, उसका कोरोना पॉजिटिव पाया गया। कोरोना पॉजिटिव पाया गया जब जांच हुआ, वह न तो कभी विदेश गया और ना ही किसी ऐसे व्यक्ति के संपर्क में आया जो हाल ही में विदेश से आया हो। समझने की कोशिश कीजिएगा, हाल ही में ना ही ऐसे व्यक्ति से संपर्क में आया जो विदेश से आया हो, और इसको खुद पता नहीं है कि मुझे किससे जो है ये संक्रमण हुआ है, मैं किसके कारण जो है वो पॉजिटिव पाया गया। यहाँ पे स्टेज थ्री में, ठीक है, यानी कि हम लोग कहें तो सोर्स ही नहीं पता चलता, हम उसे पकड़ ही नहीं सकते कि आखिर किससे जो है वो मेरे अंदर पॉजिटिव आया। व्यक्ति को आइसोलेट नहीं कर सकते। अब हम लोगों को अगर पता चले कि हाँ ये जो व्यक्ति है ये पॉजिटिव है और इसी के कारण अंकित को पॉजिटिव हुआ है, तो हम लोग इसको आइसोलेट कर सकते हैं, लेकिन हमें पता ही नहीं है कि अंकित को कैसे जो है वो पॉजिटिव ये वायरस हुआ। तो इसमें हम लोगों को पता ही नहीं चलता है सोर्स का, स्रोत का पता ही नहीं चलता है कि कौन है पॉजिटिव। वह सोर्स न जाने कहाँ होगा और अनजाने में ही कितने सारे लोगों को इन्फेक्ट कर देगा, ये अभी तक पता नहीं चला। और सबसे खतरनाक जो स्टेज है वो है स्टेज थ्री। इसी के कारण स्टेज थ्री को ही रोकने के लिए भारत में लॉकडाउन किया गया है। अब ये हम लोग समझेंगे लॉकडाउन, इससे क्या फायदा होने वाला है, ठीक है। अब एक और स्टेज सबसे पहले समझ लेते हैं, स्टेज फोर। स्टेज फोर खत्म न होने वाली महामारी। अभी तक हम लोग कहें तो स्टेज फोर में चीन और इटली ये सब देश स्टेज फोर में आए हैं। भारत जो है इससे अछूता है, भारत इसमें नहीं है, ठीक है। तो अफवाह न फैलाएं कि भारत भी स्टेज फोर में जाने वाला है या स्टेज थ्री में जाने वाला है या क्या होने वाला है। पहले सोच समझ लें, इसके बाद आगे मैसेज आप लोग करेंगे। खत्म न होने वाली बीमारी कहने का मतलब ये कि मान लिया कि एक दिल्ली में कोई व्यक्ति रह रहा है जिसका नाम ए है, वो इटली में फंसा हुआ है और उसने वहाँ के एक वीडियो जो है वहाँ से भेजा लोगों को और चेतावनी दी कि अगर कोरोना के संक्रमण को आप सेकेंड या थर्ड स्टेज में नहीं रोकेंगे तो इटली जैसा हालात हो जाएगा। इटली में वायरस की चौथी स्टेज कम्युनिटी लेवल से ऊपर मास लेवल पर पहुंच चुकी है। अब ना तो सोर्स का पता लगाया जा सकता है और ना ही महामारी को रोकने का कोई तरीका समझ में आ रहा है। इसी वजह से इटली में कहा जा रहा है कि बूढ़े जो हैं उनके, उनको जो है वो मरने दो और बच्चे और जवान हैं इनको बचाने की कोशिश करो। तो ये है स्टेज फोर। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को स्टेज वन, टू, थ्री और फोर अब समझ में आ गया होगा। अब जो है स्टेज थ्री को रोकने का उपाय क्या है, क्या है उपाय? सबसे खतरनाक मैंने आपको बताया कि स्टेज थ्री है। तो सबसे मेन जो उपाय है वो है लॉकडाउन। लॉकडाउन कर दो। लॉकडाउन कहने का मतलब कि जितने जो बाजार हैं, दुकानें हैं, घर है, पूरा बंद कर दीजिए। आप आइसोलेट हो जाइए, घर के अंदर कैद हो जाइए। इससे होगा यूं कि हर आदमी घर में बंद है। ऐसे में जो आदमी किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में नहीं आया तो वह सुरक्षित है। अगर कोई व्यक्ति है और ये किसी के संपर्क में नहीं आया तो ये तो बिल्कुल सुरक्षित है। जो अज्ञात सोर्स है वह भी अपने घर में बंद है। मान लिया कि किसी के बारे में हम लोगों को अज्ञात जो सोर्स है उसके बारे में भी नहीं पता है कि ये कोरोना से इफेक्टेड है, तो वो भी घर में बंद है, वो भी नहीं निकल रहा है। लेकिन जब वो बीमार पड़ेगा तो खुद ब खुद पता चल जाएगा और डॉक्टर फिर उसको लेकर जाएंगे। तो ऐसे ये जो घर में बंद है अज्ञात सोर्स, ये ज़्यादा फैला नहीं पाएगा, ठीक है। जब वह बीमार पड़ेगा तो वह अस्पताल में पहुंचेगा, इससे पता चल जाएगा कि अज्ञात सोर्स यही है। तो स्टेज थ्री को रोका जा सकता है, इसीलिए लॉकडाउन किया गया है भारत में। और मैं बोल, बोलूँगा कि इसका समर्थन कीजिए, ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके। और बहुत ऐसे लोग हैं जो इसे नहीं मान रहे हैं, लापरवाही कर रहे हैं, इसका खामियाजा आपको, आपके परिवार को, पूरे देश को भुगतना पड़ सकता है। तो इसमें सावधानी थोड़ा बरतिए, घर में रहिए और पूरे देश को बर्बाद होने से रोकना है। सरकार के साथ साथ हमारी भी ये जिम्मेवारी होती है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे। तो बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए न्यूज़ के साथ।